पिछली वीडियो में गांडीव धनुष के बारे में जानने के बाद आज की इस वीडियो में महारती कर्ण के विजय धनुष के बारे में जानेंगे कि वो किसका था, किसने बनाया था, कितना शक्तिशाली था और क्या क्या कर सकता था इन सब के बारे में आज की इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे और साथ ही इसके रिगार्डिंग कुछ मिसकंसेप्शन्स को भी देखेंगे जो की बहुत ही जादा फैली हुई है इन लोगों की अकॉर्डिंग विजय धनुष महादेव का नहीं बलकि देवराज इंद्र का था तो क्या ये सच है और महाभारत में हमें दो दो विजय धनुषों का उलेख क्यों मिलता है साथ ही विजय धनुष अगर करण के पास था तो वो रुकमी को कैसे मिल गया क्योंकि बहुत से लोग बिना पढ़े बस कोरा पर लिखे हुए आइटिकल्स को पढ़ कर ये सोचते हैं कि उन्होंने बहुत बड़ी रिसर्च कर लिये और बस उनी की बकवास को हिंदी में ट्रांसलेट करके अपनी मासूम ओडियोंस को गुमराह करते रहते हैं पर आज की इस वीडियो में हम इन सब का परदा फाश करेंगे तो चलिए बिना देर कि ये शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इस धनुश की ओरिजिन की बात कर लेते हैं तो ये धनुश कैसे बनाया गया इसका हमें कोई उलेक नहीं मिलता पर ये तो एक अत्यंती पावरफुल धनुश था ना फिर भी हमें इसका उलेक क्यों नहीं मिलता तो देखो यार एक कहावत हमारे यहां बहुत प्रचलीत है कि जो दिखता है वही बिखता है और ये चीज यहां भी अपलाए होती है मतलब ये एक ही पिनाक, शारंग और गांडीव जैसे धनुशों के बारे में हमें इतनी कहाणिया इसलिए मिलती है क्योंकि ये धनुश हमें इनके होल्डर्स के पास लगतार देखने को मिलते रहे जैसे कि पर ब्रम परम पिता परमेश्वर भगवान शिव को most of the time पिनाक धारन किये हुए ही बताया जाता है यानि कि वो most of the time जरुरत पढ़ने पर इसी धनुश का यूज करते थे सेमिसी तरह भगवान विश्णु और श्री कृष्ण जी को शारंग धनुश मिलने के बाद वो इसी धनुश का यूज करते थे जबकि विजए धनुश के साथ ऐसा नहीं है ये धनुश हमें इनके होल्डर्स के पास जादा देखने को नहीं मिला है और वो क्यों वो मैं आपको आगे बताता हूँ फिलाल आप ये देखिये ना कि ना तो भगवन परशूरामची ने इस धनुश को जादा होल्ड किया और नहीं करने करने तो इसे बस 17th डे को ही यूज किया था इसलिए ये धनुश हमें बहुती कम देखने को मिला है और इसलिए धनुश की ओरिजिन स्टोरी के बारे में जादा बातें नहीं की गई तो आई होब कि आप लोग ये समझ गए होंगे कि क्यों हमें इस धनुश के बारे में जादा जानने को नहीं मिलता और अगर अभी कुछ लोगों को रोना है तो मैं तो उसमें कुछ नहीं कर सकता हूँ तो सुनो यजुरुवेद के श्री रुद्रम में हमें ये साफ मेंशन मिलता है कि महादेव लिटरली सैंकलो धनुशो को होल्ड करते हैं और मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि अगर सुनो पर ब्रम उन धनुशो को धारन करते हैं तो वो कितने जादा पौरफुल होंगे पर क्या हमें उन सभी की ओरिजिन स्टोरी देखने को मिलती है अफकोर्स नहीं यार क्योंकि उन धनुशो के बारे में ज़्यादा बाते नहीं की गई है क्योंकि महादेव ने उनको ज़्यादा यूजी नहीं किया है इसलिए हमें उन धनुशो की ओरिजिन स्टोरी देखने को नहीं मिलती और ये भी कोई जरूरी नहीं है कि हमें कैसे बनाया गया इसका उलेक मिली जाए सेमिसी तरह विजय धनुष के बारे में भी हमें इसकी ओरिजिन स्टोरी नहीं मिलती पर फिर भी जितना मिलना चाहिए उससे जादा ही बताया गया हमें और वो ये है कि करण के पास विजय धनुष आया उसके गुरू भगवान परशुराम जी के द्वारा और भगवान परशुराम जी को ये धनुष मिला उनके गुरू पर ब्रह्म महादेव से जिनोंने उसे खुद अपने हाथों से बनाया था तो ऐसा नहीं है ये गलत फैमी दो धनुशों के सेम नेम होने की वज़ा से हुई है नहीं समझे कोई नहीं अभी समझाता हूँ तो ये जो कर्ण का स्टेटमेंट है ना वो कुछ नहीं बस एक कनफ्यूजन है और वो कैसे अभी बताता हूँ तो देखो यार हमें महा भारत में सच में दोदो विज़े धनुशों का उलेक मिलता है एक तो वो जो कर्ण के पास था दूसरा वो जो श्री क्रिशन जी के साले रुक्मी के पास था अब ये लोग जो कर्ण के धनुश को देवराज इंद्र का बताते हैं वो दरसल कर्ण से नहीं बलकि रुक्मी से बिलोंग करता था क्योंकि भगवान परशुराम जी को इंद्र से कोई धनुश वनुश प्राप्त नहीं हुआ था जबकि महाभारत के उद्योग परव की अध्या 155 के अनुसार इंद्र देव के पास जो विजय धनुश था वो उन्होंने परशुराम जी को नहीं बलकि किम पुरुष दुरुम को दिया था जोकि सौभाग्य से रुक्मी के गुरु भी थे और रुक्मी को उसका विजय धनुश उन्ही से मिला था तो देखा जाए तो रुक्मी वाला विजय धनुश देवराज इंद्र का था ना की कर्ण वाला कर्ण को उसका विजय धनुश उसके अपने गुरु से मिला था भगवान परशुराम जी से मिला था और मैंने पहले ही दिखाया है कि विजय धनुष भगवान शिव ने दिया था परशुराम जी को और ये ब्रहमांड पुरान के उपोध घटापद के अध्याय 25 में साफ मेंशन है और अब इससे पहले कि कुछ लोग अपना भिंडी रोना शुरू करें कि ये तो पुरान है न पुरान में या प्रिंद्र का था लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है एक धनुष एक ही टाइम पर दो अलग लग लोगों के पास कैसे हो सकता है तो इस कन्फियूजन को दूर करने के लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि भगवान परशुराम जी को ये धनुष कहां से मिला और ये जानने के लिए हमें दूसरे गरंतों को चानना ही पड़ेगा तो यहां पर हम इसका यूज बिलकुल कर सकते हैं और दूसरी बात जिस जगह पर हमें भगवान परशुराम जी की शिक्षा का ब्रीफली मेंशन मिलेगा वहीं पर हमें ये पता चल सकता है कि भगवान इसके अलावे सोचने वाली बात यह है कि इंद्र के किसी और वेपन का नाम विजय नहीं है बलकि अगर आप महादेव को ही देखो तो उनके त्रिशूल का नाम भी विजय है जस्ट लाइक पिनाका तो इन सब बातों से यह साफ है कि परशुराम जी को यह धनुश प्रशुराम जी को दिया और पशुराम जी ने इसे करण को दे दिया तो यहीं पर दो-दो विजय धनुशों की confusion दूर हो जाती है अब कुछ लोग कहेंगे कि अगर ऐसा ही था तो कर्ण ने क्यूं कहा कि उसका विजय धनुश इंद्र का है तो उसने बोल दिया पर यह तो common sense की बात है ना कि परशूराम जी को विजय धनुश महादेव से मिला था तो यह इंद्री देव का कैसे हो गया खुद भी दिमाग लगाना पड़ता है यार और कुछ महान उभाव तो ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि कर्ण के पास विजय धनुश था ही नहीं क्योंकि 17th day से पहले उसने कभी इसका जिक्र नहीं किया और किसी को इसकी भनक भी नहीं थी कि उसके पास विजय धनुश भी है मुझे तो यार समझ नहीं आता कि क्या हैं ये लोग तेरे यार 17th day तक तो किसी को भारगवास्तर की भी बनक नहीं थी लेकिन जब कर्ण ने छोड़ दिया तो सबकी आलत कराब हो गई और उसके मरने के बाद भी किसी को उसके अपार अस्तरों के भंडार के बारे में भी कुछ खबर नहीं थी जिसे उसने संसार की भलाई के लिए कभी यूजी नहीं किये अगर वेद व्याजी ने ना बताया होता तो किसी को कानों कान खबर भी नहीं पड़ती तो इसका जिक जिसमें मैंने बताया था कि गांडीव को अर्जुन अपना बेस्ट वेपन मानता था सेमिसी तरह करण का विजय धनुष भी उसका बेस्ट वेपन था संसार के किसी भी अस्त्र शस्त्र में इतनी शक्ति नहीं थी कि इस धनुष का प्रतिकार कर सके धनुष तो दूर की बात ह इसकी प्रत्यंचा को भी कोई भेद नहीं सकता था इसको अर्जुन के गांडीव से कहीं अधिक शक्ति शाली बताया गया है इवेन अगर आप लोजिकली भी सोचो तो गांडीव रुक्मी का विजय धनुष और श्री क्रिशन का शारंग ये तीनों धनुष इक्वली बताया ही गया है विच मिन्स कि ये धनुष शारंग गांडीव और रुक्मी के विजय धनुष ते कहीं अधिक शक्ति शाली था और जैसा कि मैंने पहले बताया था ना कि धनुष की आत्मा उसकी प्रत्यंचा में होती है और जितनी मजबूत इसकी प्रत्यंचा थी उतनी भयानक इसकी टंकार थी गांडीव की प्रत्यंचा की टंकार सुनके तो शत्रू के हिर्दे कापते थे ना पर विजय धनुष की प्रत्यंचा की टंकार सुनके शत्रू मोहित हो जाये करते थे और यहां पर मोहित हो जाने का अर्थ है बदहवास हो जाना तो सोचिए उसकी प्रत्यंचा की टंकार कितनी जादा पौरफुल होगी कि शत्रों पर ये मांसीक रूप से प्रभाव डालती थी और इसकी प्रत्यंचा इतनी शक्तिशाली थी कि करने इस धनुष ते गांदीव की एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार भी नहीं, फांच भी नहीं, बलकि ग आवर्स को भी नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा देता था, और ये भी एक बड़ा कारण था, कि विजय धनुष के नॉर्मल तीरों सही करने अर्जुन के उत्तम ब्रहमास्त्र को काट दिया था, और जैसा कि इस धनुष का नाम था, वैसा इस धनुष का काम भी था, मतलब ये एक लोता ऐसा धनुष था, जो अपने होल्डर के जीत की गैरेंटी देता था, और ये शास्त्र में लिखा भी है, इवेन करण ने जिस मोमेंट से विजय धनुष का यूज करना शुरू किया था, तब से कोई भी उसका सामना नहीं कर पाया था, कुछ लोग कहेंगे कि भीम ने करण को विजय धनुष के साथ हरा दिया था, पर ऐसा नहीं है, जिन लोगों ने मेरी ये दो वीडियोस देखी होगी, उन्हें पता होगा कि उस समय ना तो करण के हाथ में विजय धनुष था, और नहीं वो कोई डिफीट थी, और अगर इसा कारण जानना है तो मे अर्जुन का वद्ध किया था, इसका यूज करने पर इतनी तेज धनी उत्पन होती थी कि शत्रु इसको सुन करके बेहोश हो जाया करते थे, ये धनुष किसी भी अस्र शास्र को इन्वोक करने के साथ साथ उसकी पावर्स को भी इन्हेंस करता था, ये इतना शक्तिशाली था कि श्तिवाए महादेव, परशुराम और करण के कोई भी धनुष प्रत्यंचा भी नहीं चड़ा पाया था, तो आप सोच सकते हो कि ये धनुष कितना जादा पावर्फूल होगा, ये गांडीव, शारंग जैसे धनुष तो इसके आगे खिलोने थे, जुक्के रहना प वेल तो इतने पावर्फूल धनुष को धारन करने वाले करण ने इसको सिर्फ 17th डे को ही क्यू यूज किया, वो तो इसको बाकियों की तरह हमेशा यूज कर सकता था ना, पर उसने ऐसा क्यू नहीं किया, जा पूछ किया, तो देखो यार इसके पीशे तीन कारण है, पहल एक काम किये थे, दूसरा कारण ये था कि विजय धनुष इतना शक्तिशाली था कि अगर करण इसको हमेशा हर छोटे बड़े युद में यूज करने लगता, तो ये मानवता और प्रिथवी के लिए विनाशकारी हो सकता था, क्योंकि इसके द्वारा छोड़े गए साधार करण बान भी दिव्यास्त्र जित्रे पाउरफूल होते थे, तभी तो नॉर्मल तीरों से ही ब्रह्मास्त्र को काटना पॉसिबल हो पाया था, और अगर ऐसे में बार बार लगातार इस धनुष से दिव्यास्त्रों को समन किया जाने लगता, तो वो जरूत से जादा ही डि बहुत कम किया, मतलब यार यह जादा पाउरफूल होना भी किसी आफत से कम नहीं है, यह बड़ी अच्छी बात गया, और तीसरा कारण यह था कि विजय धनुष से ही प्रैक्टिस करते हुए करण ने अपने ट्रेनिंग पिरियर में गलती से उस गाय के बचले को मार दिया वो नहीं चाहता था कि उसके हाथों से गलती से भी किसी इनोसेंट की जान जाए, तो यह थे वो तीन कारण जिनकी वज़ा से करण ने कभी भी विजय धनुष का यूज नहीं किया बिफॉर सेवेंटिन्थ डे तो कुछ लोग कहते हैं कि विजय धनुष वही धनुष था जिससे पर ब्रम परम पिता परमेशोर भगवान शिव ने त्रिपूर नगरी का विनाश किया था और पडशू राम जी ने 21 बार्ख शत्रियों का सफाया किया था पर ऐसा नहीं है वो विजय धनुष नहीं था बलकि वो अजगव धनुष था जिसे श्री राम जी ने राजा जनक के दरबार में तोला था और कर्ण के इस स्टेडमेंट का कारण मैंने पहले ही बताया है और सो भगवान परशू राम जी ने इस धनुष को बहुत ही कम यूज किया था तो ये वो धनुष नहीं था जैस कुछ भी तो ऐसा किसी भी धनुष के साथ नहीं होता था प्रतया कितनी भी हों चलाना तो पड़ता ही है इवेन भारगवास्ति चलाने के लिए ने को ब्रिधन रोल को करना पर थे तो लोगहीं मिसकंशर में यहीं मिक्लियर हो गई तो आज की इस वीडियो में हमने विजय धनुश के बारे में सब कुछ जान लिया उसकी ओरिजिन से लेकर पावर क्यों हमें दो दो विजय धनुशों का उलेक मिलता है और क्यों करन ने सिर्फ एक ही दिन इसका यूज किया सब कुछ पता चल गया हमें तो बस यार आज के लिए इतना ही मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो में तब तक के लिए हरहर महादेव नमापार्वती पताई शिव शिव